पुश्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग UPSC Prelims 2021 फाइनली खतम हो चुका है जिस चीज के लिए आप लोग सालो सालो तयारी करते हैं वो एक्जाम यहाँ पे हो गया है intentionally ये वीडियो में थोड़ी लेट अफलोड कर रहा हूं reason being कि जो paper दे रहे हैं वो second paper देने के बाद ही इस वीडियो को देखें चुकि इस प्रकार की वीडियोस देखते हैं first paper को देने के बाद तो दिमाग थोड़ा सा खराब होता है बहुत साथा confusion में रहता है दिमाग और second paper में उतना focus नहीं हो पाता है और अब तो खेर cut off पे discussion चलने वाला है तीन चार दिन अब cut off cut off ही होगा यहां पे अब analysis की बात की जाए बहुत सारे जो मैंने comments देखे अपने channel पे जो Instagram पे message जाए बहुत सारे लोग यह बोल रहे हैं कि sir paper बहुत factual है easy है cut off जाता जाएगा बहुत सी जगहों पे यह viewpoint देखने को मिल रहा है paper factual है easy है cut off जाता जाएगा बट मेरे हिसाब से cut off ज़रूर से जादा नहीं जाएगा definitely paper factual है बट बहुत जादा easy नहीं है जो लोग कह रहे हैं कि यह बहुत easy है उतना भी easy नहीं है बहुत से लोग यह बोल रहा है कि current affairs में से सवाल जादा नहीं आए है सवाल factual है they are not from current affairs मैं इस बात से भी वाक्या नहीं रखता हूँ मेरे इसाब से यहाँ पे current affairs में सवाल है 3-4 सवाल का correlation भी मैं आप आपको दिखाँगा कि कैसे वो current affairs है कुछ लोग बोलेंगे कि वो static सवाल है बट वो मेरे इसाब से static नहीं है they are related to current affairs तो जो मुझे initially इस paper की सारे questions को देखके लग रहा है कि भाई paper बहुत सदा tough है मैं गहूँगा बहुत सदा नहीं तो बहुत आसान भी नहीं है पिछले साल की toughness के साब से देखते हो पिछले साल जो UPSC prelims का paper आया था उसके comparison बोलोंगो पिछले साल जितना tough नहीं है बट बहुत ज़दा आसान भी नहीं है पिछले साल तो highly factual सवाल आ रखे थे और वो जो facts, information पूछी गई थी वो बहुत वैसी लग नहीं थी कि भाई कहां से इनको दूरा जाए इस बार भी जो information दी गई है मांगी गई है, वो factual है बहुत सारे cases में चीज़ें बहुत factual है बट वो फिर भी predictable है ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं है कि वो source कहां पे जिसे for example अगर हम question number 5 की बात करें तो question number 5 में with reference to India the terms halby, ho and कोई pertain to अब ये सवाल impossible नहीं solve करना आप आराम से इसका जवाब धू सकते हो tribal languages बोलो के sir कैसे तो अगर आप ठीक से current affairs follow कर रहे हो एक हिंदुस्तान टाइम्स की news दिखा रहा हूं मैं आपको इसके date भी मैं आपको दिखा जेता हूं कब की news है ये 2 फरवरी 2021 की news है meet the tribal halby rappers of 36 गड मौस्ट हिस्ट बस्टर तो ये जो बस्टरी नाम की भाषा है Eastern Indian Indian language इसमें से कुछ rappers उटके सामने आये थे और halby भाषा में ये rap कर रहे थे तो this is particularly a current affairs news और वो current affairs news आपको यहाँ पर किस form में नज़र आ रही है कि हाल भी हो कोई क्या है आप आसानी से मारक कर सकते हैं tribal languages तो this question is pertaining to current affairs मैं आपको ये बता रहा हूं कि कैसे यहाँ पर UPSC अब सवाल बना रही है अब जैसे कुछ सवाल आसान भी जैसे question number one और question number two ये सवाल मैं काफी आसान बोलूगा हाला कि काफी आसान in the sense की बहुत सरे लोगों को मुश्किल लगेंगे आसान मैं इस हिसाब सब बोला हूं देखिए UPSC के standard बहुत ऊपर उठ चुका है ऐसा लग रहा है कि UPSC smart elimination को हटा देना चाहता है smart elimination वाली टेखनीक में काफी लोग master command करके 120, 130, 140, 160 number फोड़ देते थे वो शायद UPSC नहीं चाहता है और इसका best example है question number six question number अगर आप six को देखो तो इसमें अगर smart elimination लगाना हो titles under article 18 clause 1 of the constitution of India किसी ने भी मेरे polity lectures को एक बार भी देखा होगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो statement है वो गलत है भारत रतन और पदमा आवार्ट्स कभी भी titles की तरह इस्तमाल नहीं किया सकते ये clear cut बता रखा है फिर दूसरा और तीसरा तब ये confuse करने वाले number of bhaatr जतन awards is restricted to a maximum five ये five नहीं three है तो तीसरा गलत हो जाता है पहला गलत है तो पहला और तीसरा गलत है ये आपको पता चल गया लेकिन अब पहला तीसरा और C और D option में दे रखा 1 and 3 और D में 1 and 2 and 3 तो two वाला भी आपको confirm पता होना चाहिए कि ये सही है या गलत है तो Padma Awards which were instituted in year 1954 was suspended only once अब मैं बोलूँगा देखे ये option मुश्किल है इसमें इन तीनों statements के बारे में जब तक आपको confirm information नहीं पता है आप इस question को solve नहीं कर पाऊगे तो elimination technique आपकी question number 6 में काम नहीं कर रही है इसलिए मैं कहूंगा कि ये जो question है वो थोड़ा tough हो जाता है अब वैसे ये awards काफी news में रहें तो जिन्होंने इन awards को ठीक से पढ़ा होगा वो इसको आसान से हो सकता जवाब दे दे but overall elimination की technique आपके काम नहीं कर रही कुछ सवाल बहुत आसान भी है जैसे question number 3 देखे question number 3 भी मैं आप से बोलूँगा कि this is not a static question ये भी current affairs से related है 26 जन्वरी 1950 को जो हमारा constitution आया तो उसमें जो preamble आया था क्या लिखाता तो ये लोग कुछ लोग बोलेंगे कि भाई ये static सवाल है static भी है बट current affairs से related भी है अगर static में इस चीज़ को आपने ठीक तरीक इसे नहीं पढ़ा है और current affairs पढ़ा है तो आप इसका जवाब दे लोगे आते हैं इस particular news पे ये news कब की है 29 जुलाई 2020 की news है Supreme Court में एक plea file हुई एक red petition file हुई कि constitution से secular और socialist words को हटा दीजे secular और socialist words जो की हमारे सविधान में 42nd amendment act से जोड़े गया थे इन words को हटा दो तो भाई अभी के लिए हालाद क्या है क्रेंबल में sovereign socialist secular democratic republic पट socialist और secular को 42nd amendment act से जोड़ा गया था तो 26 जनवरी 1950 को क्या लिखा था a sovereign democratic republic this is the right answer लेकिन बहुत सरे लोग यहां पर भी confused हो गए होगे यह बहुत आसान सवाल है बट हो गए होगे लोग confused यहां पर तो अगर आप में ठीक से current पढ़ी है तो आप इस प्रकार की चीजों को attempt कर पा होगे तो मैं वही कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि पिछले साल जितना UPSC prelims का paper का tough आया तो 92 का tough गई थी उतना भले ही tough ना हो लेकिन आसान भी नहीं है उससे थोड़ा जादा ही आसान है थोड़ा सा आप कह सकते हो कि अगर difficulty level पिछले साल का 100 था तो इस साल का difficulty level 98 बोल लो 97 बोल लो 95 बोल लो बहुत जादा आसान नहीं किया है paper को factual किया है लेकिन factual information भी तो पता होनी चाहिए ना भाई तभी तो जवाब दे पाहोगे और कुछ-कुछ PCS टाइब की चीज़ें हो रही है बिल्कुली factual चीज़ें पूछ रहा है यारब अब देखो 32 सवर औरमपिक्स के रिस्पेक्ट में बाते पूछ दी है हलाकि है सब करेंट अफेर्स का स्पोर्ट क्लाइमिंग, सर्फिंग, स्केटबोर्डिंग, कराथे, बेस्बॉल को इंक्लूड किया गया ये इसके उपर तो मैंने शॉर्ड भी मिना था कि कौन से चार स्पोर्ट इंक्लूड किये गए फिर यहाँ पे देखो कॉशन नबर 7 में स्टेटमेंट 2 हैदराबाद was selected for the recognition for a year following its commitment to grow and maintain the urban forest ये इस प्रकार का आप कह सकते हैं PCS टाइप के स्टेटमेंट को यहाँ पर जोड़ा जा रहा है ICC World Test Championship का final हुआ था इंग्लैंड में इंडिया न्यूजिलाइड के बीच में तो वर्ड टेस्ट चेंपेंशिप के बारे में यहाँ पर पूच दिया गया है अब इस प्रकार के सवालों को जब हम लोग पढ़ते हैं ना तो सब बोलते हैं रहे यह UPSC के काम का नहीं है बट पूच दिया है UPSC में तो UPSC में काम का सब कुछ है जिन न्यूजों को हम देख के बोलते हैं ना कि UPSC के लिए इंपॉर्टन नहीं है वो भी यहाँ पर UPSC के लिए इंपॉर्टन हो रही है जिसे कि दो न्यूज में यहाँ पर आपके साथ डिसकस करना चाहूँगा एक तो यह question number 24 और question number 25 अब हो सकता है यह किसी को थोड़ा था tough लगे जिसे यह एक tough question लगेगा पिछले एक साल से इस बात के उपर डिबेट चल रही है कि यह जो food delivery platforms है और दुनिया भर में जब food को deliver किया जाता है तो उनको plastics में बंद करके deliver किया जाता है और plastics में अब यह बात तो आपने में सुनी होगी कि पनी में आप plastic में अगर आप गरम खाना डाल दोगे तो plastic के कुछ elements पिघल के उस खाने में मिल जाएगा और वो खाना आप खाऊगे तो unhealthy हो जाएगा लेकिन वो जो element पिघल के मिलता है खाने में उसको आप बोलतो हो bisphenol A और यह cancer cost कर सकता है इसके context में लगबग एक महीने पहले का article है यहाँ पे तीन हफते पहले का 17 September का हलाकि पिछले एक साथ से यह चीज नियूज में चल रही है और overall यह जो bisphenol A है इसके उपर पूरी दुनिया में debate चल रही है और यह जो bisphenol A है इससे क्या बनता है इससे बनते हैं polycarbonate plastics और यह जो polycarbonate plastics है इससे बनाए जाते हैं food containers वो food packet जिसमें आपको खाना डिलिवर किया जाता है तो कल की डेट में सुईगी या जोमेटो से कोई plastic में खाना आपके बास डिलिवर हो रहा है इस दम गरम गरम काना आप बोलोगे मज़ा आगया गरम खाके लेकिन वो जो plastic है उस plastic को बनाने में लगाए bisphenol A और यह bisphenol A cancer भी कर सकता है इसी context में question पूछ दिया गया answer क्या हो जाएगा polycarbonate ठीक है तो सवाल बहुत मुश्किल है बट current में है नेक्स्ट बात कर लो triclosan तो यह भी आप लोग बोलोगे यार यह तो बड़ा मुश्किल सवाल लगी है कहां सुने considered harmful when exposed to high levels for a long time तो यह किस चीज में यूज होता है तो triclosan से भी related news है अगर आप देख रहे हैं यह article तो इस article 16 दिसमबर 2020 triclosan in soap toothpaste harmful to health ऐसा है दरवाद ने बोला है तो कुल मिला कि यहाँ पर बहुत सी चीज है जो बहुत सारा आपको unconventional दिख रही है वो actually में उतनी unconventional नहीं है वो कहीं न कहीं current affairs में cover की गई है हलाकि मैं फिर से बोल दू कि paper आसान नहीं है बिलकुल भी आसान नहीं है जो लोग जरूर से ज़ादा बोल रहेंगी paper बहुत आसान है बहुत ज़ादा factual है मैं आपको बता दू जब paper factual होता है न इसका मतलब यह नहीं है कि वो आसान है इस बार factual plus unconventional कुछ-कुछ तक पिछले साल जैसा ही है उससे थोड़ा सा ही आसान है बस तो यहाँ पे number 1 limit से ज़ादा cut off के बढ़ेंगे मुझे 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 लग रहा है I don't think so कि 95 से ज़ादा cut off यहाँ पे जाना चाहिए अब भाई देखो हर साल बच्चे बहुत ज़ादा पढ़ रहे हैं बहुत पढ़ रहे हैं तो आप पढ़ पढ़ के भाई बिल्कुली bond बने बच्चे वैठे हो और दमी number फोड रहे हैं तो हो सकता है 100 number तक भी चला जाए बढ़ 110, 115 I don't think so कि cut off इतना हाई जाएगा तो 100 marks तक अगर आप score कर रहे हो तो I think कि आप confident हो सकते हो चुकि बहुत जादा cut off यार 110, 115 पर तक इतना आसान नहीं है यह सवाल कि 110, 115 पर चला जाएए आपर cut off जैसे for example आप इस question को देखो question number 70 common carbon metric अगर आपने इसके वारे में नहीं सुना होगा चुकि यह उतना news में नहीं रहा है तो common carbon metric में अगर कोई फटा मारेगा तो शायर C पर फटा मार जाए D फटा मार जाए but actually में answer है A building operations जो दुनिया भर में वर उसके carbon footprint को access करना तो इस प्रकार के सवालों में लोगों में chance ली होगे और उस chance के चलते हैं उनके जो सवाल है वो गलत भी यहां पे हो गया होगे अब biogeo chemical cycle के context में जो सवाल पूछा है ये भी इतना आसान नहीं है तो कुल मिला के paper उतना आसान है नहीं जितना दिख रहा है इसलिए ज़्यादा attention मत लीजे पिछले साल अगर 92.51 कट आफ गया था तो अब 92.51 से नीचे चला जाए इसके chances तो थोड़े कम है चुकि पिछले साल का paper में बोलूँगा बहुत ही ज़्यादा tough था इस साल उतना tough नहीं थोड़ा सा असान है तो अगर आप 95 से 100 की range में हो I think you are pretty much in the soul zone अपनी त्यारी चालू रखिए 110 आएगा, 115 जाएगा, cutoff, 120 जाएगा, 105 जाएगा यह थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे लेकिन यह मेरा personal thought process है सबका personal thought process यहाँ पर match करें ऐसा ज़रूरी नहीं है और UPSC इतना unpredictable है कि कोई भी आपको नहीं बता सकता detailed solution तो भतेरी coaching institutes आपको provide करवा देंगे आप महाँ देखी सकते हो मैंने एक bus आपको idea दिया है 95 तक अगर आप touch कर रहो तो अपने पढ़ाई means की तीजाली रखो ज़्यादा attention लेने की ज़रूत नहीं ज़्यादा बढ़़ाने की ज़रूत नहीं है 100 तक अगर आप पहुंच रहो तो तो बहुत ही अच्छा है बिल्कुल अपने आपको safe zone में समझो और अपनी पढ़ाई करते रहो समझे है और ignore करिये जो लोग बोल रहे हैं कि 100 सूपर 100 कट अफ जाएगा थोड़ा सा मुश्किल है मेरे साफ से हैं अलाकि UPSCF कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कहा जा सकता है हम सर्फ सिर्फ अपने viewpoints दे सकते हैं thank you for watching friends I hope आपको वीडियो में कुछ न कुछ यूसफुल जानने को मिला हो अपना viewpoints नीचे comment box में जरूर दीजे दो जोड़ मेटे नवाख help करो have a great day good day